कि अभी बच रहा है कि सारे नौ बजे सुबह के और मैंने कल रात के 10 बजी सुए तो अब कुस ऐसा फिल हो रहा है कि बहुत एक्टिव सा कि अब कॉंफिटेंस है यह बहुत ही उपर है क्योंकि मैंने एनाफ सो लिया लाश्ट ट्री ट्री और फोर देज में अच्छे से सो नहीं पाया वार्ट लोट के वज़े से इसलिए कल सो लिया क्योंकि बहुत ही नीदा रहे थे रात को और सो गया में मेरा कुछ काम भी पागी था लेकिन खुद से बोला कि नहीं और नहीं थोरा रेस्ट लेना बहुत ज़रूरी है और अगर आपको भी ऐसा हो साथ वह आत्सट्रुम केंफये और आप टाइम वैस्ट में कि थे सब्स hacer काम किपो आपकोक् Teslin ladder आपको मश्ट को सोन हिया तो अगर आप सो जाओगे ना टाइं पे नाप सोर आओगे ऑधिक्रेंस क्यों Sahib और आपका confidence level जो है यह बहुत ही हद तक ऊपर हो जाते हैं और आपको next day जब खाम पर जाओगे आपका confidence level इतना हाई होगे कि आप success हो जाओगे तो body को rest देना बहुत ही जादा जरूरी है आपका जब नीद आता होता है कब आता है आपका देखिए जब आप बहुत tired होते हो तो आपको नीद आता है यानि कि आपका body आपको signal भेज रहे हैं कि आप rest ले लो rest ले लो यह body mechanism ही कुछ ऐसा है जब आप किसी किसी करम surface पर टेंस करते हो तो आटोमेटिक लिए आपका हाथ जो है वो आ जाते हैं इतना sensitive होता है दिमाग quick response कर देते हैं कि आप हाथ हटा लो बहाँ से वर ना चल जाएगी तो यह response इतना quick होता है अगर आप एक बात देखिए आख के सामने कुछ आ गया ना आपका पलत होता है ना तो बंद हो जाता है आख क्योंकि यह बहुत ही quick response है कि दिमाग आपको बोल देते हैं कि आप आख बंद के लिजिए नहीं तो आपके आखों में चोटा सकता है आप देखिए अब तो मेरा है जान उसके नहीं कर रहा हूं लेकिन कुछ कुछ भी ऐसे आखों के समना है कि आपका बंद हो जाएंगे तो हाँ आज का दिन अच्छे से सोया और कि स्वाट के कंद करना है देली का रूटिन है तो करना भी है यही मैं बोलूंगा कि आप अगर आपको मतलब नींद के जरूरत है तो आप सोये और आप सोये क्योंकि यह आप कॉंफिडेंस भी देता है और आपका बोड़ी का भी मतलब ख्याल रखता है तो इसलिए मैं यह वीडियो होना या ठीक है तब तक के लिए पाए टेक के लिए और फियर्स